नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लाइनिंग ट्रांसड्यूसर के बारे में सीखेंगे। लाइनिंग ट्रांसड्यूसर की कोड वायर कैसे लगानी है और इसकी कैलिब्रेशन कैसे करनी है, वो सब हम इस वीडियो में सीखेंगे। सबसे पहले इसको खोल के देखते हैं कि अंदर से कैसे काम करता है और क्या-क्या पार्ट लगे होते हैं। दोस्तों, जिसका एंगल सेंसर का कवर रिमूव करके आप देख रहे हो, पोटेंशियोमीटर लगा हुआ है। एंगल सेंसर के दूसरे एंड पे कोड रोलर लगा हुआ है। कोड रोलर के ऊपर इसमें जो कोड लगी होती है वो दो हिस्सों में लगी होती है। जो दूसरे ट्रांसड्यूसर होते हैं उनमें एक ही कोड होती है, लेकिन लाइनिंग ट्रांसड्यूसर में दो कोड लगी होती हैं पॉइंट एट एम एम की। ये एक तरफ से आप देख रहे हो पुली पे से होकर जो इसमें कैरियर फोर्क लगी हुई है उसके साथ जुड़ी होती है, और जो दूसरी कोड वायर है वो दूसरे एंड की पुली के साथ होके फोर्क के दूसरे एंड पे स्प्रिंग, टेंशन स्प्रिंग की सहायता से लगी होती है। ये आप देख रहे हो वीडियो में, ये कैरियर फोर्क है और कैरियर फोर्क के अंदर से कोड वायर जाके स्प्रिंग के दोनों एंड पे जुड़ी हुई है। ये आप थिम्बल या किसी हल्की फुल्की नोट लगा के इसको इससे जोड़ सकते हो। दोस्तों, लाइनिंग ट्रांसड्यूसर में ये एक ही स्प्रिंग लगा होता है जो कि कोड को टेंशन दे के रखता है ताकि वो रोलर पे पूरी तरह टाइट रहे। दोस्तों, इसको पूरे ध्यान से देख लीजिए। जब कैरियर फोर्क ट्रांसड्यूसर के सेंटर में जीरो पोजीशन पे होती है तो जो इसका रोलर पे लाइनिंग कोड है वो सेंटर पे रहती हैं, ठीक है। जब फोर्क मूव करती है तो एक कोड इस पे रोल होती जाएगी और दूसरी इस पे से उतरती जाएगी। जब मशीन कार्य करती है तो लाइनिंग ट्रांसड्यूसर जो लाइनिंग का एरर होता है उसको 23 मिली वोल्ट पर एम एम के रेट से सिग्नल पीसीबी को भेजता है। ट्रांसड्यूसर की कोड वायर दोनों एंड पे पुली के ऊपर से होकर कैरियर फोर्क के साथ लगी होती हैं। आप देख सकते हो ट्रांसड्यूसर कोड कैरियर फोर्क के ऊपर क्लैंप की सहायता से स्प्रिंग के साथ लगी हुई है। कोड वायर रोलर के ऊपर इस बोल्ट की सहायता से लगी होती है और ये दोनों साइड जुड़ी होती है। दोनों साइड बोल्ट होता है तो दोनों कोड वायर अलग-अलग दोनों साइड अटैच रहती हैं। और इसका लगाने का तरीका आप देखोगे अब वीडियो में ये कैसे लगानी है। तो आप देख सकते हो दोस्तों, एक कोड वायर रोलर के एक साइड लगी हुई है और दूसरी दूसरी साइड लगी हुई है। तो जब भी आपकी कोड वायर टूट जाए तो आप नई चेंज करते हो तो नई कोड वायर इस पर टाइट करने के बाद आपको एक तो कोड वायर, एक एंड तो आप फोर्क के साथ जोड़ लोगे और दूसरा एंड रोलर पे चढ़ाते जाना है। और जैसे इसके पाँच राउंड चढ़ जाएँगे तब उसके बाद आपको क्या करना है कि जो दूसरे एंड की कोड है उसको फिर आपने इसके ऊपर चढ़ाना है। तो उसको चढ़ाने के लिए आप दूसरी कोड वायर जो पहले आपने पाँच राउंड चढ़ा लिए हैं उसको आप खींचते रहोगे और दूसरी कोड वायर उसके ऊपर चढ़ती रहेगी। वो आप इसमें देखो, ध्यान से देख सकते हो, पूरा डिटेल में दिखाया जा रहा है। जी आप देख रहे हो कि एक साइड की कोड के हमने पाँच राउंड इस पे चढ़ा लिए हैं। जैसे पाँच राउंड चढ़ जाएं, आप चाहो तो जो राउंड चढ़ गए उनको पुली के ऊपर से लेकर वायर को नीचे की तरफ खींच सकते हो और उधर आप दूसरी कोड को आप पहले राउंड पे दूसरे एंड पे सेट कर लीजिए और दूसरे जो आपने पुली की तरफ जो पहले वायर चढ़ाई थी उसको खींचते रहिए। तो जब आप उसको खींचोगे तो उसके राउंड उतरते जाएंगे और दूसरी को लाइन जो कोड है ट्रांसड्यूसर की वो उसके ऊपर चढ़ती जाएगी। ये देखो दोस्तों, आप इसमें ध्यान से देख सकते हो। दूसरी तरफ से जैसे ही हम इसको खींच रहे हैं तो दूसरे एंड की जो ट्रांसड्यूसर की कोड है उसके ऊपर चढ़ रही है। जैसे दोनों के तीन तीन राउंड पूरे हो जाएं तो आप इस कोड को नीचे फोर्क में और स्प्रिंग के साथ इसको जोड़ दोगे। जो एक्स्ट्रा वायर है, अगर आप लंबी वायर काट लिया आपने दूसरी टूटी हुई वायर से मिला के, तो उसको आप काट दोगे। रोलर रोलर के ऊपर जब सेंटर में कोड वायर आ जाए तीन तीन राउंड, तो आपको एक एंड की है वायर है जो फोर्क में लगा लेनी है और फोर्क को सेंटर पे रखना है, कैरियर फोर्क को सेंटर में रखना है और स्प्रिंग से जो दूसरी कोड है उसमें कम से कम एक से दो इंच तक का डिस्टेंस रखें, ताकि जब स्प्रिंग स्प्रिंग पे लगाएं तो थोड़ी टेंशन बनी रहे, क्योंकि टेंशन से ये क्या होगा कि कोड टाइट रहेगी। आप देख सकते हो कि इतनी टाइट रहनी चाहिए वायर। ये इसके ऊपर जो स्केल लगा है, स्केल के ये यहाँ यहाँ तक ये बिल्कुल टाइट रहनी चाहिए, नीचे नहीं लटकनी चाहिए कैरियर फोर्क। अभी मैं आपको इसमें खींच के दिखाऊंगा। देखो दोस्तों, जी मैं इसको नीचे की तरफ को खींच रहा हूँ। देखो इसमें इतनी टेंशन होनी चाहिए, ये इसके नीचे नहीं दिखनी चाहिए ऐसे लटकती हुई, जैसे अभी दिख रही है ऐसे नहीं दिखनी चाहिए, जो ऊपर जानी चाहिए। तो इतनी टेंशन आपको ज़रूर रखनी है। वो आपको फोर्क एंड पे कोई थिम्बल लगा सकते हो, चाहे तो आप इसको नोट लगा सकते हो, मतलब कि गांठ दे के उसको स्प्रिंग में फंसा सकते हो।
और जब ये आपकी कोड वायर सही से लग जाए तो हम इसकी कैलिब्रेशन करेंगे। आप पहले चेक कर लो, ठीक है। इसको ये इसकी कैलिब्रेशन करने के लिए पहले इसको जो जीरो पे फोर्क को फंसाया जाता है और इसके ऊपर ये स्केल लगा हुआ है जिस पे 400 तक, 400 एम एम तक रीडिंग लिखी रहती है। तो बिल्कुल सेंटर पे इस पे जीरो रीडिंग होती है, तो दोनों साइड पे चार चार सौ एम एम तक रीडिंग होती है। और सेंटर पे ये बिल्कुल जीरो पोजीशन पे होल्डर लगा होता है जिस पे हम फंसा के इसकी वोल्टेज चेक करते हैं। आप चाहो तो मल्टी चेक में चेक कर सकते हैं, अगर मशीन में सी एम एस है तो सी एम एस में चेक होगी, और अगर आप मल्टीमीटर से चेक करना चाहते हैं तो पोटेंशियोमीटर के जो सेंटर वाला पोर्शन है उस पर आप इसकी वोल्टेज चेक करोगे। और मैंने ये दूसरी वीडियो में भी बताया ट्रांसड्यूसर कैलिब्रेशन वाली में, पोटेंशियोमीटर के एक और तीन नंबर टर्मिनल पे माइनस टेन और प्लस टेन वोल्टेज होती है, और जो इसकी आउटपुट वोल्टेज है, वोल्टेज है वो दो नंबर टर्मिनल पे चेक होती है। दोस्तों सेंटर पोजीशन पे, जीरो पोजीशन पे इसकी जो वोल्टेज है वो जीरो होनी चाहिए। तो अगर वो जीरो नहीं है तो आप उसको जीरो सेट कर लोगे पोटेंशियोमीटर घुमा के। और जीरो सेट करने के बाद आप फोर को स्केल पे मूव करोगे। जैसे आप 100 एम एम पे चेक करोगे एक साइड तो 100 एम एम पे 2.3 वोल्ट आनी चाहिए और 200 पे 4.6 वोल्ट आनी चाहिए। तो ये आप दोनों साइड चेक करोगे ताकि पता चल सके कि पोटेंशियोमीटर सही काम कर रहा है। दोस्तों मैं अभी इसको 100 एम एम पे चेक कर रहा हूँ तो ये 2.11 वोल्टेज बता रहा है, जो कि थोड़ी कम है। तो ये 2.3 होनी चाहिए, थोड़ी बहुत वेरी कर सकती है, ठीक है। अभी जीरो पे भी बिल्कुल जीरो सेट नहीं है, तो जीरो पे भी इसको बिल्कुल जीरो सेट किया जाएगा। तो दोनों तरफ आप चला के देख सकते हो कि वो पोटेंशियोमीटर वर्क कर रहा है या नहीं। ये जीरो पोजीशन पे देख सकते हो आप, ठीक वोल्टेज है, कोई नहीं, इतना चलता है। दोस्तों ये ट्रांसड्यूसर का बैक साइड है। अगर आपको कभी इसका रोलर चेंज करना पड़ जाए या इसकी वोल्टेज आपको लगे कि बार बार डिस्टर्ब हो रही है, तो रोलर जो एंगल सेंसर के साथ जुड़ा होता है तो दो स्क्रू की सहायता से जुड़ा होता है। आप देख पा रहे हो वीडियो में एक स्क्रू ये है, और जैसे ही मैं इसको फोर्क को घुमा रहा हूँ, इधर उधर शिफ्ट कर रहा हूँ, तो ये रोलर घूम रहा है। तो दोनों स्क्रू आप चेक कर सकते हो कि टाइट हैं या नहीं। अगर ये भी लूज़ होंगे तब भी आपकी कैलिब्रेशन करने के बाद वोल्टेज डिस्टर्ब हो सकती है बार बार। तो अगर आपको लगे कि आपकी कैलिब्रेशन करने के बाद भी वोल्टेज डिस्टर्ब हो रही है, जीरो वोल्टेज, तो आप इसको भी चेक कर सकते हो।
ये दोस्तों एंड पे देख सकते हो कि जो इसकी पुली है वो कैसे लगी होती है। ये सर्क्लिप की सहायता से लगी होती है। तो ये मैंने दिखाने के लिए आपको ताकि पता चल सके। दोस्तों जो हमारी मेजरिंग ट्रॉली होती हैं चारों, तो उनमें जो अंदर के फ्लैंज का डिस्टेंट होता है वो सोलह सौ एक एम एम होता है और लाइनिंग transducer बिल्कुल सेंटर पे होना चाहिए। मतलब कि जो लाइनिंग के सेंटर पोजीशन है वो दोनों साइड आठ सौ पॉइंट पाँच एम एम का डिस्टेंट पे होनी चाहिए। दोस्तों मशीन की आई ओ एच या पी एच के दौरान इसकी मैकेनिकल सेटिंग होती है व्हील्स की और लाइनिंग transducer की। लेकिन अगर आपकी मशीन की जो मैकेनिकल सेटलमेंट है वो ठीक है तो आपको इसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपको फिर भी कभी करनी पड़ जाए तो आप कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर कोई आपको लगता है कि इसमें कुछ रह गया है तो आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।